जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो जैसा कि अपन ने week one, week two, week three को काफी अच्छे से कवर किया, देन अब बारी है वीक फोर की, जहां पे अपन जानेंगे 23 से 31 JANUARY के CURRENT AFFAIRS। और अगर आप डेली बेसिस पे भी CURRENT AFFAIRS कर रहे हो तो ये सीरीज आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि इसमें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। और अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो फॉर CDS, NDA, CAPF, तो ये सीरीज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। तो क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Sixth edition of exercise Tarkash 2023 will be held between India and which country? Exercise Tarkash India और कौन सी कंट्री के साथ होने वाली है आपको पता होना चाहिए, तो वो होने वाली है इंडिया और यूएस के बीच में। इंडिया, इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट करेगी NSG, national security guard, plus US की तरफ से उसकी, उनकी स्पेशल फोर्स है जिसका नाम है ग्रीन बैरेट्स। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। और ये कहाँ पे हुई इसकी ओपनिंग सेरेमनी? इसकी ओपनिंग सेरेमनी हुई चेन्नई में, है ना, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और ये एक्सरसाइज करेगी क्या? ये एक्सरसाइज करेगी काउंटर टेररिज्म। ठीक है, ये एक्सरसाइज किसको काउंटर करेगी? टेररिज्म को। अगर मैं आपसे बात करूं, एक और इसी टाइप की एक्सरसाइज हुई थी जिसका नाम था एक्सरसाइज संगम। ठीक है, एक्सरसाइज संगम हुई थी नेवीज के बीच में। एक्सरसाइज संगम ये आपको पता होना चाहिए। ये हुई थी Indian navy Marcos, Indian navy की जो स्पेशल फोर्स है उसका नाम है मार्कोस, और यूएस नेवी जिसकी स्पेशल फोर्स है सील्स। ठीक है, और ये कहां पे हुई थी? ये हुई थी कहां पे? गोवा में। ठीक है, तो ये आपको पॉइंट याद होना चाहिए। ठीक है, एक्सरसाइज संगम। अभी एक दो तीन एक्सरसाइज काफी ज्यादा न्यूज में है, वो भी डिस्कस कर लेते हैं अपन। जैसे एक्सरसाइज साइक्लोन काफी ज्यादा न्यूज में है और ये फर्स्ट एडिशन है, तो ये आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। एक्सरसाइज साइक्लोन ये कौन-कौन सी कंट्रीज के बीच में होगी? ये होगी इंडिया एंड इजिप्ट। ठीक है, इंडिया और इजिप्ट। इजिप्ट जिसका कैपिटल क्या है? कायरो। और इजिप्ट से आपको पता है अपना जो, अ, रिपब्लिक डे है 26 JANUARY को रिपब्लिक डे अपन सेलिब्रेट करेंगे, तो उसमें जो चीफ गेस्ट रहेंगे वो कौन रहेंगे? Abdel Fattah al Sisi. Abdel Fattah al Sisi जो कि इजिप्ट के प्राइम मिनिस्टर भी हैं, तो ये अपने चीफ गेस्ट रहेंगे, ये आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं एक एक्सरसाइज जिसका नाम है वरुणा, ठीक है, वरुणा, वरुणा किसके बीच में होती है? वरुणा होती है किसके बीच में? वरुणा, ठीक है, ये होती है इंडिया और फ्रांस के बीच में, है ना, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और वीर गार्जियन, इसका भी फर्स्ट एडिशन है, ठीक है। ये किसके बीच में हो रही है? ये हुई इंडिया और जापान के बीच में, है ना। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। इसमें अवनु, अवनी चतुर्वेदी जी ने पार्टिसिपेट किया था, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सी डिस्ट्रिक्ट बनी first district in the country to provide basic documents to all tribals. यहाँ पे जो भी ट्राइबल्स रहेंगे उनको basic डॉक्यूमेंट्स दिया जाएगा, for example ration card, Aadhaar card वगैरह वगैरह जो भी होते हैं, election ID, birth death certificate, जो भी basic डॉक्यूमेंट की नीड होती है वो इन ट्राइबल्स को दिया जाएगा। तो वो बनी है कौन सी? वो बनी है वायनंद, ठीक है। वायनंद जो कि डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है? वायनंद जो कि डिस्ट्रिक्ट है कहाँ पे? केरला में, है ना। केरला काफी ज्यादा न्यूज में रहा है। अगर कोई भी डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड और फर्स्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आए तो आप लगा देना केरला, ठीक है, अगर आपको नहीं पता है तो, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं केरला क्यों न्यूज में था, जैसा कि आपको पता है केरला में first, first digital banking state बना Kerala. First digital banking state कौन सा बना? वो बना केरला। और अगर मैं बात करूं धर्मादम कॉन्स्टिट्यूएंसी, धर्मादम कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या बनी थी? फर्स्ट फुली लाइब्रेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी बनी थी धर्मादम। और अगर मैं बात करूं कोलम, कोलम आपको पता ही होगा फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनली लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बनी थी कोलम, जो कि केरला में है, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन से स्टेट ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि 60 डेज की मैटरनिटी लीव और मेंस्ट्रुअल हॉलीडे दिया जाएगा गर्ल्स को जिनकी एज है 18 ईयर से अबव, है ना। तो ये काफी ज्यादा एक अच्छा अनाउंसमेंट किया गया केरला सरकार की द्वारा। सारी स्कीम्स की पाइनियर अगर देखा जाए तो केरला काफी ज्यादा अच्छे अनाउंसमेंट किया जाते हैं यहाँ पे। और अभी जितनी भी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बनी वो केरला में ही बन रही है, है ना। तो काफी ज्यादा एक point of view, exam point of view से आपके रिलेवेंट है केरला। अगर मैं आपसे बात करूं कि केरला में अभी एक स्कीम आई थी, चलो वो आपको बता देता हूं, अयनकली, अयनकली अर्बन, अयनकली अर्बन स्कीम, है ना। इसमें क्या था, जैसे आपने सुना है मनरेगा, मनरेगा सुना है, मनरेगा क्या करती है, ये करती है नेशनल लेवल पे काम, ये देती है 100 डे, डेज का एम्प्लॉयमेंट किनको, रूरल एरियाज में, ठीक है। बट अयनकली स्कीम क्या देती है केरला में, ये स्टेट वाइज स्कीम है, ये क्या करती है 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट देती है अर्बन एरियाज में, है ना। तो ये अर्बन एरियाज के लिए, और ये तो आपको पता है रूरल एरियाज के लिए, है ना। तो ये आपको स्कीम याद होना चाहिए, ये कहाँ की है, ये भी है केरला की, है ना। तो ये आपको पता होना चाहिए। और वर्ल्ड का सबसे फर्स्ट जो पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट म्यूजियम आया था वो कहाँ पे आया था? वो भी आया था केरला में, ठीक है। तो ये चीजें आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन से आईआईटी ने डेवलप किया एक इंडिजीनियस मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जिसका नाम है भारोस। जैसे कि आपके मोबाइल में रहता है एंड्रॉइड, आईओएस, उसी टाइप से एक इंडिजीनियस मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया गया है, उसका नाम है भारोस। तो ये कौन से आईआईटी ने अचीव किया? ये आईआईटी है अपना आईआईटी मद्रास। जैसे कि केरला सबसे ज्यादा न्यूज में रहता है, उसी टाइप से आईआईटी मद्रास भी काफी ज्यादा न्यूज में रहता है। तो इसने और क्या कर रखा है? इसने करा है सिंधुजा वन। सिंधुजा वन ये क्या है? एक ओशियन एनर्जी वेव कन्वर्टर है। ओशियन एनर्जी वेव कन्वर्टर, ये आपको पता होना चाहिए। और आईआईटी कानपुर, आईआईटी कानपुर भी न्यूज में था। इसने क्या बनाया था? इसने बनाया था आर्टिफिशियल हार्ट, है ना, आर्टिफिशियल हार्ट डेवलप किया था किसने? आईआईटी कानपुर ने। और भारोस क्या करेगा? जो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है वो क्या करेगा? जैसे ये एक सेफ्टी प्रोवाइड करेगा, हैकिंग वगैरह से आपको बचाएगा, से-, सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जो लीक हो जाती हैं उनके लिए एक प्राइवेसी और सिक्योरिटी का काम करेगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप दिल से लाइक कर दीजिए। अगर अच्छा लगता है तो, अगर मेरे एफर्ट्स अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिए, और इससे मेरा कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होता है। और डेफिनेटली जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं defence के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन तक ये वीडियो पहुंचाने की आप कोशिश कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The eighth edition of India International Science Festival will be held in which city? तो ये कहाँ पे होस्ट हुआ? ये आज से ही स्टार्ट हुआ है। तो ये हुआ कहाँ पे? भोपाल में। अगर मैं आपसे बात करूँ, भोपाल और इंदौर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहेगा क्योंकि अभी रिसेंटली, अ, यहाँ पे इलेक्शन होने वाले हैं, अ, मध्य प्रदेश में इलेक्शन होने वाले हैं, तो काफ़ी ज़्यादा इवेंट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर मैं आपसे बात करूं, यहाँ पे एक और इवेंट हुआ इसकी लैमलाइट में, तो उसका नाम है विज्ञानिका, विज्ञानिका साइंस लिटरेचर फेस्टिवल, ठीक है। अगर आपसे ही पूछ लें विज्ञानिका साइंस लिटरेचर फेस्टिवल कहाँ पे हुआ, तो वो भी हुआ था भोपाल में। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। और ये कौन सा एडिशन था? ये था एट्थ एडिशन। और ये कौ-, किसके द्वारा किया गया? ये मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी और ministry of earth science of government of India, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। और कहाँ पे किया? मैनेट भोपाल में, है ना। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर संदूक रुइत, जिन्हें आईएसए अवार्ड मिला गया service to humanity, is the top civilian award of which country? तो ये कौन सी कंट्री का एक टॉप सिविलियन अवार्ड है और कौन सी कंट्री के द्वारा अवार्ड दिया गया? तो ये दिया गया बहरीन के द्वारा। बहरीन, बहरीन जिसका कैपिटल है मनामा, ठीक है, मनामा कैपिटल है। और मैं आपके लिए एक वीडियो ऐसा लेके आऊंगा जिसमें जो कंट्रीज अभी काफी ज्यादा न्यूज में रही उनके बारे में अपन डिस्कस करेंगे और उनके कैपिटल्स जानेंगे, वो जा-, काफी ज्यादा आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट होने वाला है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। और इनने क्या किया था, इनने ट्रेन करे थे 650 से ज़्यादा doctors teaching them to cure preventive blindness. तो ये आपको पता होना चाहिए। और ये किसके द्वारा दिया गया है? ये अवार्ड दिया गया है बहरीन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is replacing Jacinda Ardern as prime minister of New Zealand. जैसा कि आपको पता है जकिंडा आर्डन ने रिसेंटली अभी इस्तीफा दे दिया था अपने प्राइम मिनिस्टर के पद से, तो अब उनकी, उन्हें कौन रिप्लेस करेगा? उन्हें रिप्लेस करेंगे क्रिस हिपकिंस। तो ये आपको नाम याद रखना है। और न्यूजीलैंड जिसका कैपिटल क्या है? वेलिंगटन, वेलिंगटन है ना। और लूला डी सिल्वा क्यों न्यूज में थे आपको पता होगा। लूला डी सिल्वा अभी बने थे ब्राजील के, अभी बने थे ब्राजील के प्रेसिडेंट। और डीना बॉलरेट क्यों न्यूज में थी? ये बनी थी first female president of Peru, ठीक है। पेरू जिसका कैपिटल क्या है? लीमा, ठीक है। तो ये अभी अपन जो भी न्यूज में रहे, जो भी न्यूज में कैपिटल्स न्यूज में रहे, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर जो फर्स्ट बने सेकंड बने, वो अपन एक वीडियो में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया की deepest metro station to come in which city. ये कहाँ पे आने वाला है? तो ये आने वाला है पुणे, पुणे में। जैसे कि आपको पता है पुणे, भोपाल, इंदौर, यहाँ पे अभी रिसेंटली मेट्रो का काफी जोरों शोरों से काम चल रहा है। पुणे में भी काम चल रहा है और पुणे में तो शायद स्टार्ट हो भी चुकी है। आप मुझे बताइए अगर आप पुणे से ये वीडियो देख रहे हैं तो। और अगर मैं आपसे बात करूं इंडिया की फर्स्ट अंडर वाटर मेट्रो कहाँ पे स्टार्ट हुई थी, कहाँ पे ये स्टार्ट होने वाली है जून 2023 में, तो ये स्टार्ट होने वाली है कोलकाता वेस्ट बंगाल में। कौन सी रिवर में? तो ये होगी हुगली रिवर में, है ना। तो ये चीज भी आपको पता होना चाहिए। और इसके बारे में और कुछ तो अपन को जानना ही नहीं है। और सबसे जो पुराना है, सबसे जो बड़ा मेट्रो का अगर मैं आपसे बात करूं तो वो है दिल्ली मेट्रो, और सबसे छोटा है अहमदाबाद मेट्रो, है ना। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Pyramid like Ahom burial mounds to be for UNESCO world heritage site tag is in which state. तो ये कहाँ पे है? आपको कहीं थोड़े टाइम में ये आपको दिखेगा न्यूज में कि इसे बना दिया गया यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट। तो ये कहाँ पे? ये है आसाम में, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं कि इंडिया के पास टोटल वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स कितनी है, तो आपका जवाब होगा सर 40, ठीक है। 40 में से अगर मैं आपसे बात करूं 32 तो है उसमें से कल्चरल और 7 है नेचुरल और 1 है अपनी कौन सी, आपको पता ही होगा, जिसका नाम है कंचनजंगा नेशनल पार्क, जो कि जो कि क्या है, एक नेचुरल भी है, कल्चरल भी है, उसका नाम है कंचनजंगा नेशनल पार्क। अगर मैं आपसे बात करूं फर्स्ट साइट्स कौन सी ऐड हुई थी इस लिस्ट में, तो वो हुई थी अजंता, अजंता केव्स, एलोरा केव्स, आगरा का ताज, आगरा फोर्ट और ताजमहल, ठीक है। ये कब इंस्क्राइब्ड हुई थी अपने 1983 में, है ना। और अभी लास्ट कौन सी हुई फोर्टीथ नंबर की, वो हुई है ढोलावीरा, ढोलावीरा गुजरात में, है ना। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं कि टेंटेटिव लिस्ट में भी अभी तीन ऐड हुई थी, आपको पता है तीन ऐड हुई थी, है ना, तो वो भी अपन डिस्कस कर लेते हैं। तो टेंटेटिव लिस्ट में टोटल है 52, है ना, टोटल है 52, अब भी तीन ऐड हुई थी उसमें, जिसका अगर मैं आपसे बात करूं एक है सन टेम्पल, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और एक है वडनगर, ठीक है, वडनगर, ये दोनों गुजरात में है, और एक है rock cut sculpture, rock cut sculpture of Unakoti, है ना, ऊनोकोटी, ये कहाँ पे, ये है त्रिपुरा में। आपसे मैच द कॉलम के उसमें पूछा जा सकता है, तो आप ये चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो क्विज ऑफ द डे देखते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ तो। सो क्वेश्चन देख लेते हैं। INDIANNAVY ने रिसेंटली कंडक्ट करी है एक्सरसाइज जिसका नाम है एम्पेक्स 2023। This is the mega exercise और ये कहाँ पे क-, कौन से स्टेट में कंडक्ट होने वाली है ये आपको बताना है। तो ये होने वाली है आंध्र प्रदेश में। अगर मैं आपसे बात करूं this is the tri service exercise, इसमें INDIANARMY, INDIANAIRFORCE और INDIANNAVY तीनों पार्टिसिपेट करेंगे और ये एक 6 day long mega military exercise है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और ये कहाँ पे होगी? ये होगी काकीनाडा आंध्र प्रदेश में। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इससे आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं कि अपन ग्रंथ में जो मिलिट्री एक्सरसाइज दी गई है उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं, तो कौन-कौन सी है ग्रंथ में? एक है हरिमो शक्ति, हरिमो शक्ति ये कौन-कौन सी कंट्री के बीच में? ये है इंडिया और मलेशिया के बीच में, इंडिया और मलेशिया के बीच में, ठीक है। और ये कहां पे होने वाली है? तो ये होगी मलेशिया में। अगर मैं आपसे बात करूं सेकंड एक्सरसाइज जिसका नाम है सूर्य किरण, सूर्य किरण नोट्स बना लीजिएगा और लिखते जाइएगा। अगर मैं बात करूं सूर्य किरण तो वो होती है इंडिया और नेपाल के बीच में, है ना। और ये इस बार कहां पे होगी? ये होगी नेपाल में। अगर मैं आपसे बात करूं थर्ड एक्सरसाइज जिसका नाम है नसीम अल बहार, नसीम अल बहार, तो ये कहां पे होगी? ये है किस किस के बीच में? इंडिया और ओमान के बीच में, है ना। और ये कहां पे होगी? ये होगी ओमान में, है ना। अब और कौन सी एक्सरसाइज है उसमें? तो एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है अग्नि वॉरियर, अग्नि वॉरियर, है ना। ये कौन कौन सी कंट्री के बीच में होती है? ये होती है इंडिया और सिंगापुर के बीच में। और ये कहां पे होगी? ये होगी महाराष्ट्र इंडिया में, है ना। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। और मैं आपसे बताता हूं एक होगी जो है समन्वय, समन्वय जो कि एक इंटरनल एक्सरसाइज है, कहां पे होगी? ये होगी आगरा के एयरफोर्स स्टेशन में, है ना। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Parakram Diwas is celebrated to commemorate the birth anniversary of which freedom fighter. Parakram Diwas जो कि सेलिब्रेट किया जाता है 23 JANUARY को, तो ये किसकी एनिवर्सरी, बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की जाती है? तो ये सेलिब्रेट की जाती है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की। अगर मैं आपसे बात करूं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की, ये फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट की गई थी 2021 में एज अ पराक्रम दिवस, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं इस बार बनाई गई one twenty sixth birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose, तो ये आपको ध्यान रखना है। पराक्रम दिवस किस पे सेलिब्रेट किया जाता है, किसे कॉमेमोरेट किया जाता है, तो ये कॉमेमोरेट किया जाता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी को, है ना। अगर मैं आपसे बात करूं कि इनका जन्म हुआ था, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म हुआ था 23 JANUARY, है ना, कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था जन्म कटक में और नाइनटी, 1897 में, है ना। तो ये चीज भी आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं, बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है कि ये किसने फाउंड किया है, ये किसने फाउंड किया है, तो एक बार अपन देख लेते हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने क्या-क्या फाउंड किया था। चलो तो वो देख लेते हैं अपन। एक तो है ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक, है ना, ये तो आपको पता ही होगा, ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक, है ना, लिखते जाओ। और क्या है? और है इंडियन लेजियन, इंडियन लेजियन, ये भी सुभाष चंद्र बोस जी ने फाउंड किया था। आजाद हिंद रेडियो, ये तो आपको पता ही होगा, आजाद हिंद रेडियो। और, और क्या किया था? Free India centre, free India centre और all India youth, all India youth league, all India youth league और एक था आजाद हिंद फौ-, आजाद हिंद फौज, है ना। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं इनका सबसे, अ, अ, सबसे इंपॉर्टेंट नारा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ठीक है। और अगर मैं आपसे बात करूं, इनने एक न्यूज़पेपर स्टार्ट किया था सुभाष चंद्र बोस जी ने, जिनका, जिसका नाम था स्वराज, है ना, स्वराज, ये भी आपको पता होना चाहिए। और अगर मैं आपसे बात करूं कि चलो आपको ये तो पता होगा कि नेताजी, अ, नेताजी नाम किसने दिया था सुभाष चंद्र बोस जी को, है ना। आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताओगे। एक चीज मैं आपको बताता हूं जो बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है CDS में, है ना, ये पूछा गया है कि जो देश नायक, देश नायक ये नाम दिया गया था सुभाष चंद्र बोस जी को, ये किसने दिया था? नेताजी तो आपको पता होगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, लेकिन देश नायक या नाम किसने दिया था सुभाष चंद्र बोस जी को? तो ये दिया था रविंद्रनाथ टैगोर जी को। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने ये नाम दिया था, तो ये आपको याद होना चाहिए, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है CAPF है, जिसने कंडक्ट की सेवन डे लॉन्ग एक्सरसाइज जिसका नाम है ऑप्स अलर्ट। तो ये आपको बताना है, ये CRPF, BSF, CISF, Assam rifles. अगर मैं आपसे बात करूं, बीएसएफ ने ये कंडक्ट की है, जिसका फुल फॉर्म है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, जो कि फर्स्ट दिसंबर 1965 को फाउंडेड हुई थी, ये जैसा कि मैंने आपको बताया। और इसके डीजी कौन है? इसके डीजी हैं सुजॉय लाल जी, डीजी सुजॉय लाल जी, है ना। और अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ की जो कैमल कंटीजेंट है, है ना, जो बीएसएफ की कैमल कंटीजेंट है, उसका नाम है महिला, महिला परिहार, महिला परिहार, है ना। ये क्या करेगी, ये फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट करेगी रिपब्लिक डे परेड में, है ना। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, international craft summit will be inaugurated in which state. Recently CM Naveen Patnaik ji ने इनॉग्रेट करा इंटरनेशनल क्राफ्ट समिट, कहाँ पे? उड़ीसा में। उड़ीसा में कहाँ पे? उड़ीसा में जजपुर, उड़ीसा में जजपुर नाम की एक जगह है, वहां पे ये इंटरनेशनल क्राफ्ट समिट को इनॉग्रेट करा। अगर मैं आपसे बात करूं, उड़ीसा रिसेंटली अभी काफी ज्यादा न्यूज में था, तो उड़ीसा ने ये प्रण लिया है कि हम 2023 में उड़ीसा को बना देंगे slum free Orissa, slum free Orissa बना देंगे ये, है ना। और अगर मैं बात करूं कि धानु यात्रा, धानु यात्रा फेस्टिवल सबसे बड़ा फेस्टिवल होता है, तो ये कहाँ पे होता है? ये भी होता है उड़ीसा में, है ना। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। और रिसेंटली एक पोर्टल लॉन्च किया था जिसका नाम है सफल पोर्टल। ये किसने लॉन्च किया था? ये भी लॉन्च किया था उड़ीसा सरकार के द्वारा। अगर मैं आपसे बात करूं डॉल्फिन सेंसस, इंडिया में फर्स्ट टाइम डॉल्फिन सेंसस किसने कंडक्ट करवाया? तो वो करवाया उड़ीसा सरकार के द्वारा। और अगर मैं आपसे बात करूं, 10 नवंबर को उड़ीसा सेलिब्रेट करेगा माइलेट डे, ठीक है, माइलेट डे। जैसा कि आपको पता है 2023 is the international year of millets, ये भी आपको पता होगा। और यहाँ का जो जाग, जागा मिशन है, जग मिशन, उसे अभी रिसेंटली अवार्ड कौन सा मिला है? यूएन हैबिटेट का, यूएन हैबिटेट अवार्ड मिला है किसको? उड़ीसा सरकार के जग मिशन को। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the F I D E world championship 2023 will be held in which country. तो ये कौन होस्ट करने वाला है? तो ये होस्ट करने वाला है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान में कहाँ पे? कजाकिस्तान में अस्ताना जिसका कैपिटल है। पहले इसका कैपिटल था नूर सुल्तान, ठीक है, नूर सुल्तान चेंज करके देन वापिस इसे कर दिया है अस्ताना। अगर मैं आपसे बात करूं रिसेंटली अभी एक और एफ आई डी की जो चैंपियनशिप हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? वो हुई थी अल्माटी।
अल्माटी में, है ना। तो अगर मैं आपसे बात करूं, ये होती है ब्लिट्स, ये होती है टू उसमें ब्लिट्स, और एक होती है रैपिड। ब्लिट्स में आपको तीन मिनट का समय मिलता है और आपको यहाँ पे मिलता है पंद्रह मिनट तक का समय, है ना, पंद्रह मिनट और उससे ज़्यादा का भी समय मिलता है। ब्लिट्स में कौन चैंपियन थे? ब्लिट्स में चैंपियन थे मैग्नस कार्लसन, है ना। और रैपिड में भी कौन चैंपियन थे? मैग्नस कार्लसन। अगर मैं आपसे बात करूं भारत की तरफ से सिल्वर जीता किसने? कोनेरू हम्पी जी ने, है ना, कोनेरू हम्पी जी ने। और यहाँ पे रैपिड जीता सविता, सविता देवी ने, है ना। तो ये आपको पॉइंट ध्यान रखना है। अब मैं आपको एक पॉइंट और बताता हूं कि इस बार मैग्नस कार्लसन इस चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अब अपन को मिल जाएगा वर्ल्ड का चैंपियनशिप जो कि एक डिफरेंट होगा, डिंग लेरेन और इनके बीच में होने वाला है ये वर्ल्ड कप। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक न्यूज़ बनेगी और अपन को फर्स्ट टाइम मिलेगा कोई मैग्नस कार्लसन से हटके। आपको भी एक नया नाम याद करने की ज़रूरत पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state targets to be the first green energy state by 2025? 2025 तक फर्स्ट ग्रीन एनर्जी स्टेट कौन सा बन जाएगा? तो ये बन जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश जो कि काफी ज्यादा न्यूज में भी रहता है। अगर मैं आपसे बात करूं तो यहाँ पे होने वाली है नेशनल, यहाँ पे हुई थी national conference of women police, है ना। तो वो कहाँ पे हुई थी? वो हुई थी हिमाचल प्रदेश में। और अगर बात करूं आपसे आईजी और डीजी की, अभी अपन ने डिस्कस करी थी, वो कहाँ पे हुई थी? न्यू दिल्ली में, है ना। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। और हैती कम्युनिटी, हैती कम्युनिटी काफी ज्यादा न्यूज में रहती है। अगर आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाए हैती कम्युनिटी कहाँ की है, तो वो कहाँ की है? हिमाचल प्रदेश की, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब अपन क्विज देख, तो क्वेश्चन देख लेते हैं। Thirteen national voters day to be celebrated every year on which date? तो नेशनल वोटर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी फिफ्थ JANUARY को, जैसा कि आप सबको पता है। और नेशनल वोटर्स डे की इस बार की थीम क्या है ये आपको जानना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Nothing like voting, I vote for sure, ठीक है, आई वोट फॉर श्योर ये इसकी थीम है। अगर मैं आपसे बात करूं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जिसकी स्थापना हुई थी twenty fifth JANUARY, twenty fifth JANUARY 1950 में, ये चीज आपको पता होना चाहिए। और अगर मैं आपसे बात करूं कि फादर ऑफ इलेक्शन कमीशन किसको कहा जाता है, तो ये किया जाता है नारायण अय्यर जी को, नारायण अय्यर जी को, है ना। और अगर मैं आपसे बात करूं first chief election commission of India, क्योंकि आपका AFCAT आ रहा है, आपसे पूछा जा सकता है, तो ये कौन थे? ये थे सुकुमार सेन, सुकुमार सेन। अगर मैं आपसे बात करूं first female chief election commission of India, तो ये इनका नाम क्या था? इनका नाम था वी एस रामा देवी, ठीक है, वी एस रामा देवी। ये फर्स्ट फीमेल थी जो कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर थी, और ये फर्स्ट First chief election commissioner of India थे, ठीक है। तो ये तीनों चीजें आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं ये डे कब से सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो ये डे सेलिब्रेट किया जा रहा है 2011 से, ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। और, और क्या आपको बता सकता हूं मैं, रुकिए, 2011 से ये डे को सेलिब्रेट किया जा रहा है। अपन कुछ इलेक्शन के बारे में अपन बात कर लेते हैं, ठीक है, इलेक्शन के बारे में दो तीन पॉइंट देख लेते हैं। अगर मैं आपसे बात करूं इसे, अगर इलेक्शन से आपको क्या याद आता है, आर्टिकल थ्री ट्वेंटी फोर, 324 है ना, आर्टिकल 324 रिलेटेड टू इलेक्शन। अगर मैं आपसे बात करूं कौन से पार्ट में इलेक्शन को क-, कर दिया गया है, तो ये है आर्ट, पार्ट कौन सा, पार्ट फिफ्टींथ। और क्या बताऊं आपको, आपको पता होगा सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है ना, ये क्या क्यों हुआ था, ये हुआ था 21 एज को किया था 18 में, ठीक है। तो ये बहुत बार क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। और अगर मैं आपसे बात करूं election commission is a multi member body है ना, election commission is a multi member body, ये चीज भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने जो मोटी-मोटी बातें आपको बता दी है, और थोड़ी तबीयत खराब है तो वॉइस का थोड़ा आपको इशू हो सकता है, तो प्लीज आज मैनेज कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, Aska police station awarded as the best police station in India is in which state. तो recently ministry of home affairs ने ये अवार्ड लॉन्च किए, और ये अवार्ड किसको मिला, ये अवार्ड मिला गया अस्का पुलिस स्टेशन, जो कि कहाँ पे है, जो है उड़ीसा में। अगर मैं आपसे बात करूं उड़ीसा की कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये है गंजम डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा में, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं सेकंड किसको मिला, तो सेकंड मिला महिला पुलिस स्टेशन, महिला पुलिस स्टेशन ये कहाँ पे, ये है बिहार में, है ना। और थर्ड किसको मिला, थर्ड भी आपको जानना इंपॉर्टेंट है, बनबासा, बनबासा पुलिस स्टेशन ये कहाँ पे, ये है उत्तराखंड में, है ना, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं ये अवार्ड क्यों मिला जाता है, तो ये जो भी police station fast pending cases को सॉल्व करता है, डिजिटल अपना पुलिस स्टेशन बनाता है, तो उन स्टेशंस को ये अवार्ड दिया जाता है by ministry of home affairs के द्वारा। इसलिए अमित शाह भी यहाँ पे बैठे हुए हैं, देख सकते हैं आप। अगर मैं आपसे बात करूं कि उड़ीसा भी रिसेंटली क्यों न्यूज में था, जैसा कि आपको पता है जग मिशन, जग मिशन यहाँ का ये किसके लिए, ये है स्लम्स के लिए, है ना, स्लम्स के लिए। और ये क्या करेगा, इसको मिला UN habitat award, UN habitat award से सम्मानित किया गया है जग मिशन को। तो ये कहाँ का है, ये है उड़ीसा का। कंफर्म क्वेश्चन है आपके लिए। और अगर मैं आपसे बात करूं F I H hockey man world cup कहाँ पे हो रहा है, ये भी हो रहा है उड़ीसा में, ठीक है। दो जगह हो रहा है, आपको पता ही होगा, कलिंगा और बिरसा मुंडा स्टेडियम में। और कल इंडिया बाहर हो चुका है, न्यूजीलैंड ने हरा दिया था इंडिया को, काफी अच्छा परफॉर्म किया इंडिया ने, बट इंडिया बाहर हो चुका है। और इसका मैस्कट क्या है एफआईएच का? तो इसका मैस्कट है ओलिविये, है ना, ऑलिव रिडले टर्टल से आप याद रख सकते हैं। अगर मैं आपसे बात करूँ, एक यहाँ पे बॉक्साइट माइन अब भी रिसेंटली न्यूज में आई थी, यहाँ पे एक हिंदू का आर्टिकल आया था, तो मैं वो भी बता देता हूँ आपको। देखो, एक बॉक्साइट माइन थी जिसका नाम था मली पर्वत, मली, मली पर्वत बॉक्साइट माइन, है ना, मली पर्वत बॉक्साइट माइन। इस पे क्या हुआ था, ये प्रोटेस्ट चल रहा है इस माइंस के ऊपर, इसको बंद करने के लिए। तो आप ये चीज भी ध्यान रखिएगा, ये कहाँ पे, ये है उड़ीसा में, ठीक है। तो इस अपन ने बहुत सारी चीजें डिस्कस कर ली, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which international organisation proclaimed international day of education. देखो ट्वेंटी फोर्थ JANUARY और ट्वेंटी फिफ्थ JANUARY को सारे इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किया जाते हैं, तो ये सारे इंपॉर्टेंट डे आपको पता होना चाहिए। देखिए, तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसे सेलिब्रेट करती है इंटरनेशनल डे ऑफ education को? तो ये करती है UNGA, United Nation General Assembly. ये डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये डे सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी फोर्थ JANUARY को, है ना, ये आपको पता होना चाहिए। और ये कब से सेलिब्रेट किया जा रहा है? फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया था 2018 में, है ना। और इसकी थीम भी आपको याद होना चाहिए, इसकी थीम है to invest in people, prioritise education, है ना, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूँ कि अभी रिसेंटली यूएनजीए ने बोला था कि हम ये वाला जो डे है वो किसे, किसे डेडिकेट करने वाले हैं, तो ये डेडिकेट करने वाले हैं अफगानिस्तान की वुमेन और गर्ल्स को, ठीक है, अफगानिस्तान की वुमेन एंड गर्ल्स को ये कॉमेमोरेट और डेडिकेट करने वाले हैं, तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे जो कि सेलिब्रेट किया गया JANUARY 24 को, ये आपको पता होना चाहिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये डे इस्टेब्लिश कब किया गया था? ये इस्टेब्लिश किया गया था 2008 में, कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा? तो ministry of women and child development के द्वारा। ये चीज आपको पता होना चाहिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट डे है, ये आपको पता होना चाहिए। और ये क्या करता है? Injustice that girl experience in Indian society, तो ये अवेयरनेस क्रिएट करता है, ये आपको पता होना चाहिए। और ये 2008 से मनाया जा रहा है और कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 24 JANUARY को, है ना। तो इसमें और क्या याद रख सकते हो आप? आपको बस 2008 भी याद रखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आया हुआ है आपके एग्जाम में कि ये कब से सेलिब्रेट किया जा रहा है और कब सेलिब्रेट किया जाता है, 24 JANUARY को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, first Saras fair 2023 will be hosted by which state? कौन से स्टेट के द्वारा ये होस्ट किया जा रहा है? तो ये होस्ट किया जा रहा है जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा। अगर मैं बात करूं आपसे तो यहाँ पे जो वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप है वो पार्टिसिपेट करेंगे, है ना, जो क्राफ्ट, हैंडीक्राफ्ट, हैंडलूम्स एंड जो फूड वाले रहते हैं वो यहाँ पे पार्टिसिपेट करने वाले हैं। आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूँ जम्मू एंड कश्मीर क्यों न्यूज़ में रहा था, चलो वो भी देख लेते हैं।
अगर मैं आपसे बात करूँ, यहाँ की एक स्कीम है जिसका नाम है उम्मीद स्कीम, है ना? उम्मीद स्कीम काफी ज्यादा न्यूज में है, तो ये आपको याद रखना है, जम्मू एंड कश्मीर की है। और यहाँ पे एक escape tunnel, escape tunnel longest tunnel जो अभी इनॉग्रेट हुई वो कहाँ पे हुई है? वो भी जम्मू एंड कश्मीर में हुई है। और इंडिया का बिगेस्ट योगा सेंटर, इंडिया का बिगेस्ट योगा सेंटर कहाँ पे आ गया है? वो आ गया है जम्मू एंड कश्मीर में, है ना। और क्या बताऊं आपको, जम्मू एंड कश्मीर ने रिसेंटली टॉप करा था, रिसेंटली अवार्ड मिला था जम्मू एंड कश्मीर को, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा आयुष्मान भारत हेल्थ कार्ड वो बनाए थे, ठीक है। आयुष्मान भारत हेल्थ कार्ड जो होता है वो बनाए थे किसने? जम्मू एंड कश्मीर ने, और इसको अवार्ड मिला था। माफ करना आज काफी ज्यादा तबीयत खराब है तो प्रॉपर कनेक्ट भी नहीं हो पा रहा है, बट पूरी कोशिश कर रहा हूं दिल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री ने अनाउंस कर दिया है medical emergency in Yanomami territory, है ना। ये टेरिटरी है ब्राजील की। अगर मैं आपसे बात करूं, लास्ट टाइम जब मॉरिशस ने मॉरिशस ने इमरजेंसी डिक्लेयर किया था वहां पे, तो उस टाइम CDS ने क्वेश्चन पूछा था मॉरिशस से रिलेटेड, और इस टाइम ब्राजील में हुई है इमरजेंसी डिक्लेयर्ड, और पेरू में भी हुई है। पेरू जिसका कैपिटल है लीमा, यहाँ पे भी इमरजेंसी डिक्लेयर्ड हुई थी। तो ये दोनों कंट्री काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ब्राजील ने रिसेंटली क्या डिक्लेयर कर दी है, मेडिकल इमरजेंसी, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन मिल सकता है एग्जाम में। अगर मैं बात करूं ब्राजील की, ब्राजील क्यों न्यूज में था? जैसा कि आपको पता है यहाँ के अभी रिसेंटली प्रेसिडेंट कौन चुने गए थे, जिनका नाम है लूला डी सिल्वा, ठीक है। आपको ये नाम याद हो चुका होगा, काफी बार बता चुका हूं, लूला डी सिल्वा, है ना। और यहाँ पे क्यों न्यूज में था, अर्जेंटीना और ब्राजील, अर्जेंटीना और ब्राजील मिलके अपनी देश की दोनों मिलके कॉमन करेंसी बनाने वाले हैं, कॉमन करेंसी बनाने वाले हैं। तो ये चीज भी न्यूज में आई थी। और आपको पता है कि अभी रिसेंटली फीफा ने अपनी रैंकिंग निकाली थी जिसमें टॉप किसने किया था, ब्राजील ने। तो ये भी आपको याद रखना है। और पहले जिनका रिसेंटली निधन हो गया था, जिन्हें ब्लैक पर्ल के नाम से भी जाना जाता है, वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? वो भी ब्राजील से बिलोंग करते हैं, है ना। और ब्राजील सारी कंट्री से बॉर्डर शेयर करता है साउथ अमेरिका की, बस दो कंट्री से बॉर्डर शेयर नहीं करता है। काफी बार UPSC ने क्वेश्चन पूछा है, तो कौन कौन सी, वो है चिले और है इक्वाडोर, ये आपको याद रखना ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not in the list of India Oscar 2023 nomination. तो तीन चीजों ने इंडिया की तरफ से नॉमिनेशन फाइल करे और ये डेफिनेटली आगे जा चुकी हैं। तो एक सॉन्ग है जो काफी ज्यादा सुर्खियों में, जिसका नाम है नाटो नाटो, और ऑल that breathes ये भी इंडिया की तरफ से है, और एलिफेंट विस्पर्स, ठीक है, ये भी एक इंडिया की तरफ से है, है ना। तो ये तीनों चीजें आपको ध्यान रखना है। अभी मार्च, मार्च एंड में ये रिलीज हो जाएंगे ऑस्कर अवार्ड्स, तो जब मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी मूवी या कौन से सॉन्ग ने ये अवार्ड जीता। और डेफिनेटली आपके एग्जाम में नॉमिनेशन भी हुआ है तो ये आएगा क्वेश्चन, और मैं चाहता हूँ कि ऑस्कर भी इस बार इंडिया के पास आए, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ Shaunak Sen all that breathe, तो ये आपको नाम याद रखना है शौनक सेन जिनने करी है ऑल that breathe, है ना। ये एक डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म कैटेगरी में अवॉर्डेड की गई है, नॉमिनेट की गई है, सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Surya Kumar Yadav named ICC T twenty cricketer of the year award. ये अवार्ड सूर्य कुमार यादव को मिला गया, जिन्हें आप स्काई के नाम से भी जानते हैं। और अगर मैं आपसे बात करूं वुमेन्स में, ये अवार्ड दिया गया ऑस्ट्रेलिया ताहिला मैकग्रेथ को, जो कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती हैं। और एक और काफी इंपॉर्टेंट अवार्ड है इसमें जो मिला इंडिया की रेणुका सिंह को, है ना। ये है ICC emerging women cricketer of the year 2022। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब अपन बात करते हैं who has been named as ICC T twenty cricketer of the year 2022। तो ये अवार्ड दिया गया सूर्य कुमार यादव को। ये आपको नाम ध्यान रखना है, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है। और वुमेन में भी आपको ये नाम याद रखना है, ताहिला मैकग्रेथ कहाँ की है, ये है ऑस्ट्रेलिया की। अगर मैं बात करूं अभी रिसेंटली आईसीसी ने अभी एक अपनी टीम लॉन्च करी थी जिसमें इंडिया से तीन प्लेयर थे जिनके नाम है विराट कोहली, विराट कोहली और कौन थे, हार्दिक पांड्या, और एक और जो नाम है आपको सबको पता है सूर्य कुमार यादव, है ना, सूर्य कुमार यादव। अगर मैं बात करूं टेस्ट में, टेस्ट में जो टीम बनाई थी उसमें एक ही नाम था जो है ऋषभ पंत, है ना। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Every year international customs day observed on which date? कब सेलिब्रेट किया जाता है, कब ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल कस्टम डे? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है JANUARY 26 को with the Republic Day. Republic Day के साथ ये सेलिब्रेट किया जाता है, तो इससे आप ध्यान रख सकते हो। और इसकी थीम आपको जानना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी थीम थी nurturing the next generation, promoting a culture of knowledge sharing and professional pride in custom. तो ये आपको थीम भी पता होना चाहिए। एक बार अपन JANUARY का एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डेज JANUARY में सेलिब्रेट किए गए। अगर मैं पहले से स्टार्ट करूं तो 4 JANUARY को, ठीक है, 4 JANUARY को ब्रेल डे, ठीक है, ब्रेल डे सेलिब्रेट किया गया। आप ये आपके नोट्स में लिख सकते हैं। 9 JANUARY को कौन सा सेलिब्रेट किया गया? प्रवासी भारतीय दिवस, इंदौर ने जो होस्ट किया था, एनआरआई डे भी बोले जाता है इसको। अगर मैं बात करूं 10 JANUARY को, 10 JANUARY को सेलिब्रेट किया वर्ल्ड हिंदी डे, ठीक है, वर्ल्ड हिंदी डे। और, और 12 JANUARY को क्या सेलिब्रेट किया गया? 12 JANUARY को सेलिब्रेट किया गया national youth day, national youth day, है ना। और 15 JANUARY को आपको पता है कि INDIANARMY डे, आर्मी डे, ये आप ध्यान रखेंगे। और 16 JANUARY को क्या सेलिब्रेट किया गया? नेशनल स्टार्टअप डे, ये भी आपको पता होना चाहिए। और 24 JANUARY को सेलिब्रेट किया गया National girl child day 24 JANUARY को नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और कौन सा बचा, 25 को सेलिब्रेट किया गया इंटरनेशनल डे ऑफ education, ठीक है, इंटरनेशनल डे ऑफ education. और 25 को एक और सेलिब्रेट किया गया जिसका नाम था वोटर्स डे, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। और 25 को एक और सेलिब्रेट किया गया, कौन सा, tourism day, tourism day, national tourism day, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। मैंने काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको बता दी है, है ना, तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बीबी दोशी जिनका रिसेंटली निधन हो गया था, तो इन्हें कहा जाता है modernist of architecture of India. Modernist architecture of India भी इन्हें कहा जाता है। अगर मैं बात करूं, he was conferred the Pritzker prize, Pritzker prize दिया जाता है in the field of architecture, ठीक है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। इन 2018 में इनको ये अवार्ड से सम्मानित किया गया। और अगर मैं बात करूं, इन्हें पद्मश्री से नवाजा गया था इन 1976 में। तो ये है बी कौन सी फील्ड से रिलेटेड थे, अब क्वेश्चन देखते हैं। तो ये थे मॉडर्निस्ट आर्किटेक्चर। अगर मैं बात करूं आपसे, रिसेंटली पद्मा अवार्ड्स की लिस्ट अनाउंस हुई है, तो अपन को पद्म विभूषण अवार्ड काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और मैंने आपके लिए एक वीडियो बना दिया है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो पद्म विभूषण अपन डिस्कस कर लेते हैं किसे ये अवार्ड से नवाजा गया। तो ये अवार्ड से नवाजा गया पहले तो है बीवी दोशी, ठीक है, रिसेंटली इनका निधन हुआ और इन्हें ही नवाजा गया मरणोपरांत, ठीक है, बीबी दोशी को न-, नवाजा गया पद्म विभूषण अवार्ड से। और मैं अगर बात करूं जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन और मुलायम यादव, ठीक है, काफी ज्यादा मैंने ब्रीफ में बताया है आपको, वो आप वीडियो देख सकते हैं। और S M Krishna, S M Krishna और श्रीनिवास, श्रीनिवास वरदान, श्रीनिवास वरदान जो कि एक पाइनियर है, मैथमेटिशियन है। और एक और बच जाते हैं जिनका नाम है दिलीप, दिलीप महालनाबिस, दिलीप महालनाबिस। इसका पूरा आप वीडियो देखिएगा, आपको डेफिनेटली एक क्वेश्चन यहाँ से मिल सकता है। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The Indian air force will be conducting its annual command level exercise जो कि नॉर्थ ईस्ट में ही की जाती है। इस एक्सरसाइज का नाम आपको बताना है। पूर्वी तारा, पूर्वी आसमान, पूर्वी आकाश, पूर्वी सूर्य। तो ये एक्सरसाइज का नाम है पूर्वी आकाश। अगर मैं आपसे बात करूं, Eastern Air Command will be conducting its annual command level exercise during the first week of Feb 2023। तो बेसिकली आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है और इसका नाम है पूर्वी आकाश और ये दो साल के बाद हो रही है, तो ये चीज भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर मैं बात करूं, अब भी रिसेंटली एक एक्सरसाइज काफी ज्यादा न्यूज में है जिसका नाम है एक्सरसाइज वीर गार्जियन।
एक्सरसाइज वीर गार्जियन और एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है एक्सरसाइज साइक्लोन, ठीक है, एक्सरसाइज साइक्लोन। तो ये किस किस के बीच में हो रही है? ये हो रही इंडिया और इजिप्ट के बीच में, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। और एक्सरसाइज वीर गार्जियन ये हो रही है इंडिया और जापान के बीच में। तो ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे अगर आप पूरा वीडियो चाहते हो एक्सरसाइज से रिलेटेड, जो भी तीन मंथ में एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट हुई है, अगर आप उससे रिलेटेड वीडियो चाहते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, consider the following statement about TROPEX. तो TROPEX is the Indian Navy annual theatre readiness operation exercise. तो ये बिल्कुल सही है कि भाई INDIANNAVY की ये एक्सरसाइज होती है और ये थिएटर रीडनेस ऑपरेशन एक्सरसाइज है और it is also the called the biggest war game of the Indian Navy. तो ये चीज भी आपको पता होना चाहिए, ये बिगेस्ट वॉर गेम है INDIANNAVY का। तो इसमें दोनों स्टेटमेंट सही हो जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। ट्रॉपेक्स जो काफी ज्यादा एक इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और ये लार्जेस्ट मिलिट्री डील ड्रिल है कि कहाँ पे, इंडियन ओशियन में, ठीक है। और ये अगर मैं बात करूं आपसे, ये कब से स्टार्ट होगी, ये होगी JANUARY से और ये चलेगी मार्च 23 तक, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसमें ऑपरेशंस में कौन-कौन पार्टिसिपेट करता है, इसमें INDIANARMY भी पार्टिसिपेट करती है, एयरफोर्स भी पार्टिसिपेट करती है और कोस्ट गार्ड के साथ भी कुछ ऑपरेशंस किए जाते हैं INDIANNAVY के द्वारा। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। एक्सरसाइज ट्रॉपेक्स के बारे में आप याद रखेंगे, ये किससे रिलेटेड है, ये है INDIANARMY, INDIANNAVY के द्वारा ये एक्सरसाइज की जाती है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस टाइप के आपको क्वेश्चंस हमेशा देखने को मिलते हैं, आपको कोई भी दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा ये सबमरीन है, टैंक है, मिसाइल है, एयरक्राफ्ट है। तो रिसेंटली जोरावर लाइट टैंक अब भी ज्यादा न्यूज में आया, तो आपको पता होना चाहिए it is a indigenously design and developed light tank, तो ये आपको पता होना चाहिए। और मैं अगर बात करूं कि ये अप्रैल में शायद, हाँ अप्रैल में ये INDIANARMY को ये मिल, मिल जाएगा, तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। और ये बनाया गया है डीआरडीओ के द्वारा, डीआरडीओ और एलएनटी के द्वारा, लार्सन एंड टर्बो के द्वारा, तो ये आपको पता होना चाहिए। और ये जोरावर क्या है, तो डायरेक्ट आपको आंसर मिल गया होगा, दिस इज अ टैंक, है ना, लाइट टैंक है ये, आपको पता होना चाहिए। और मैं आपसे बात करूं, कुछ अपन इंपॉर्टेंट टैंक्स देख लेते हैं, मुझे जो जो याद आ रहे हैं और जो एग्जाम्स में आपसे पूछे गए। पहले तो अपन आर्मर्ड कॉम्बैट व्हीकल देख लेते हैं कौन कौन से अपने पास। एक तो है अर्जुन, ठीक है, अर्जुन जो इंडिया के द्वारा ही बनाया गया है। और एक है अपने पास भीष्म, भीष्म ये भी इंडिया के द्वारा बनाया गया है। और क्या है अपने पास अजय, ठीक है, अजय ये बनाया गया है इंडिया और सोवियत यूनियन के द्वारा, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए अर्जुन, अर्जुन क्या है, तो अर्जुन है भाई टैंक, है ना, ये है एक आर्मर्ड कॉम्बैट व्हीकल। अगर मैं आपसे बात करूं और क्या बता सकता हूं आपको, टैंक डिस्ट्रॉयर क्या है, इंडिया के पास टैंक डिस्ट्रॉयर जो काफी ज्यादा न्यूज में रहता है, तो आप ये नाम याद रखेंगे नामिका, Navika is a tank destroyer of India. अगर मैं आपसे बात करूँ armoured personnel carrier, armoured personnel carrier, तो ये अपने इंडिया के पास कौन सा है? अब भी रिसेंटली लॉन्च हुआ था, जिसका नाम है महिंद्रा रक्षक। ठीक है, Mahindra Rakshak is a armoured personal personnel carrier. तो ये आपको ध्यान रखना है। ये सारे चीजें आप ध्यान रखेंगे कि अर्जुन क्या है, भीष्म क्या है, अजय क्या है, इस टाइप के आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और जब भी सबसे ज्यादा न्यूज में है वो है जोरावर, तो आपको अगर क्वेश्चन मिल जाए जोरावर क्या है, तो जोरावर इज अ टैंक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन देख लेते हैं। रिसेंटली इंडिया ने कंक्लूड करी एक्सरसाइज जिसका नाम है वीर गार्जियन 2023। किसके साथ कंक्लूड करी एक्सरसाइज, कौन सी कंट्री के साथ ये पार्टिसिपेट की थी? तो ये फर्स्ट एडिशन था, ये फर्स्ट इनॉग्रल एडिशन था। तो ये किसके साथ था? ये था जापान के साथ। अगर मैं बात करूं ये कहां पे होस्ट हुई थी, किसने, किसके द्वारा होस्ट की गई थी, तो ये होस्ट की गई थी जापान के ही द्वारा। ठीक है, जैसा कि आपका AFCAT एग्जाम आने वाला है तो ये क्वेश्चन आपको डेफिनेटली एग्जाम में मिल सकता है। अगर मैं आपसे बात करूं कि ये एक्सरसाइज, ये इसका फर्स्ट एडिशन था, तो ये सब आपको पता होगा। आपको ये भी पता होगा कि अवनी चतुर्वेदी जो कि फर्स्ट फीमेल फाइटर पायलट हैं INDIANAIRFORCE की, उनने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था, तो ये आपको ध्यान रखना है। और धर्मा गार्जियन, ठीक है, आपको वीर गार्जियन से तो याद आ, आ जाएगा कि कौन सी एक्सरसाइज है, ये एक्सरसाइज है इंडिया और जापान की। और धर्मा गार्जियन भी किसके बीच में एक्सरसाइज होती है? ये होती है इंडिया और जापान के बीच में। ठीक है, ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है और ये आर्मी की एक्सरसाइज है, तो ये चीजें आप ध्यान रखोगे। और मैं एक वीडियो पूरा बना दूंगा कि कौन-कौन सी रिसेंट एक्सरसाइज हुई है लास्ट थ्री मंथ्स की, जैसा कि अपन ने एक आईएनएस के वीडियो से नेवी की एक्सरसाइज पूरी कवर करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently a white card has been issued for the first time in a football match in which of the following countries. जैसा कि आप सभी को पता होगा कि फुटबॉल में रेड कार्ड दिया जाता है, ठीक है, रेड कार्ड दिया जाता है और येलो कार्ड दिया जाता है। ठीक है, येलो कार्ड आपको पता होगा कि अगर माइनर, माइनर फाउल, फाउल है तो इसके लिए दिया जाता है, और रेड कार्ड दिया जाता है मेजर फाउल के लिए। ठीक है, और दो yellow card is equal to one red card, ये भी चीज आपको पता होगा। अब आपने सुना होगा यार व्हाइट कार्ड ये कहां से आ गया, ठीक है, व्हाइट कार्ड ये कहां से आ गया, तो फर्स्ट टाइम ये यूज हुआ पोर्चुगल के मैच में। ठीक है, पोर्चुगल में ये हुआ, ये यहाँ पे दो क्लब थे, एक स्पोर्टिंग, ये बेनफिका, दो क्लब थे, इनके बीच में मैच चल रहा था। ये देखिए बेनफिका और स्पोर्टिंग लिस्बन, ठीक है, ये इन दोनों के बीच में मैच चल रहा था, वुमेन्स का कप चल रहा था ये, तो इसमें व्हाइट कार्ड दिया गया। देखो व्हाइट कार्ड दिया गया, अब वो पूरी अपन चीज डिस्कस कर लेते हैं। उसमें यहाँ पे क्या होता है, इसमें फैंस को कुछ हेल्थ इशू हो जाता है, तो जो दोनों टीम के, अ, जो दोनों टीम के मेडिकल एडवाइजर थे वो वहाँ जाते हैं, उनकी इथिकल ये चीजें देखी गई और इस, इस कारण से दिया गया वाइट कार्ड, ठीक है, वाइट कार्ड ये दिया गया। और ये 2015 में इसको प्रपोजल किया था और ये लेकिन फर्स्ट टाइम दिया गया पोर्चुगल के मैच में, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Recently which of the following country has announced to build commercialise the world first photonic based fault tolerant quantum computer. तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता सकता है कि कनाडा ने बनाया world first photonic based quantum computer, ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखोगे। और अगर मैं आपसे बात करूँ वर्ल्ड का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर कौन सा था, अभी फास्टेस्ट कंप्यूटर कौन सा है, तो वो है फ्रंटियर, ठीक है, फ्रंटियर जो कि यूएस बेस्ड है। अगर मैं आपसे बात करूँ फर्स्ट क्वांटम कंप्यूटर कौन सा है, तो उसका नाम है कियांसी, क्यूआनसी, ठीक है, ये चाइना बेस्ड है, ठीक है, ये चीज भी आप ध्यान रखोगे। और कनाडा, कनाडा भी रिसेंटली क्यों न्यूज में आया था, कनाडा ने जीता था क्या, डेविस कप, ठीक है, डेविस कप जीता था। और, और क्या आपको पता है, जैसे कनाडा में एक सिटी है जिसका नाम है मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल पता ही होगा आपको। इस यहाँ पे किसका हेडक्वार्टर है, यहाँ पे हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है, आईसीएओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे, मॉन्ट्रियल कनाडा में। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। और डेविस कप किससे रिलेटेड होता है, कौन से गेम से, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन देख लेते हैं कि वर्ल्ड की first nasal vaccine to be rolled out in India in JANUARY 2023। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा कि वैक्सीन से रिलेटेड क्वेश्चन UPSC बार-बार पूछ रहा है आपको अवेयर करने के लिए। तो ये बनी है वर्ल्ड की फर्स्ट वैक्सीन, इसका नाम है इनकोवेक, ठीक है, जो कि वर्ल्ड की फर्स्ट इंट्रानेसल कोविड वैक्सीन बनी है और लॉन्च्ड हो चुकी है। इसको बनाया किसके द्वारा है, तो इसको बनाया गया है भारत बायोटेक के द्वारा। भारत बायोटेक जिसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद में, ठीक है, हैदराबाद में भारत बायोटेक ने एक और वैक्सीन बनाई थी जिसका नाम है कोवैक्सीन। जब कोविड बहुत ज्यादा पीक पे था, जब आपके फ्रेंड से आप पूछते थे कि तूने कोवैक्सीन लगाई कि कोविशील्ड लगाई, कोविशील्ड किसके द्वारा बनाई गई थी, वो बनाई गई थी सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा, जिनके फाउंडर कौन है, आ, जिनके अभी रिसेंटली सीईओ कौन है, अदार पूनावाला, जिनको रिसेंटली एक अवार्ड भी से भी अभी रिसेंटली सम्मानित किया गया है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ इनकोवेक, जिसे बी बी वन फाइव फोर के नाम से भी इसे लॉन्च किया गया है, तो आप ये भी ध्यान रख सकते हैं। और भा-, अ, भारत बायोटेक के फाउंडर्स कौन हैं, इनके दो फाउंडर हैं, एक सुचिता वेला, सुचिता एंड कृष्णा वेला, ठीक है, तो ये नाम भी आप याद रख सकते हैं। बाकी आपको ये याद रखना है कि किसके द्वारा बनाई गई है, तो वो बनाई गई है भारत बायोटेक के द्वारा, और ये नाम याद रखना है इनकोवेक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The fifteen BRICS summit 2023 will take place in which of the following countries. पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर ब्रिक्स की कोई भी सबमिट होती है ना, उससे आपको CDS में तो क्वेश्चन मिलेगा, मुझे बाकी exams का नहीं पता। CDS में आप जितने भी पुराने exams देख लो, पुराने पेपर आज उठा के देख लेना, उसमें आपको एक ब्रिक्स से क्वेश्चन मिलेगा ही, या मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आप CDS की प्रिपरेशन कर रहे हो तो। बाकी भी अदर exams के लिए आ सकता है। तो ये कहाँ पे होने वाली है फिफ्टीन ब्रिक्स समिट? तो ये होगी साउथ अफ्रीका, कहाँ पे? डरबन में, ठीक है, डरबन सिटी में। और अगर मैं आपसे बात करूं कि ब्रिक्स, ब्रिक्स में टोटल कितने मेंबर्स हैं, तो टोटल है पांच मेंबर, ठीक है, पांच मेंबर जैसा कि आपको पता है, Brazil, Russia, India, China, South Africa. पहले इसमें थे चार मेंबर्स, पहले ये हुआ करता था ब्रिक इनिशियली, ठीक है, जब स्टार्ट हुआ था तो ये क-, 2001 में तो ये ब्रिक था, बट 2010 में किसने ज्वाइन कर लिया इसको? साउथ अफ्रीका ने इसको ज्वाइन कर लिया, फिर ये बन गया क्या? ब्रिक्स, ठीक है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है, इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अगर आप मुझसे पूछे कि सर फोर्टीन्थ एडिशन कहाँ पे हुआ था, फिफ्टींथ एडिशन तो आपने बता दिया, फोर्टीन्थ एडिशन कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था चाइना में, फोर्टीन्थ एडिशन हुआ था चाइना में, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रखोगे। और क्या याद रख सकते हो, इनका एक बैंक है न्यू डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, ब्रिक्स का एक बैंक है, तो उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, उसका हेडक्वार्टर है संघाई चाइना में, ठीक है। तो ये भी आपको पॉइंट ध्यान रखना है। और, और क्या बता सकता हूँ, अच्छा साउथ अफ्रीका ने रिसेंटली एक सैटेलाइट लॉन्च की, वर्ल्ड की फर्स्ट एग्रीकल्चर सैटेलाइट जिसका नाम है एग्रीसेट, ठीक है। तो ये चीज भी आप ध्यान रखोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Recently which of the following country has won the F I H men's hockey world cup 2023? जैसा कि आपको पता है इस बार होस्ट किया गया था भारत के द्वारा, कहां पे? उड़ीसा। और अगर मैं आपसे बात करूं कि कौन से दो स्टेडियम थे, एक तो बिरसा मुंडा स्टेडियम, ठीक है, राउरकेला में, और दूसरा स्टेडियम था कलिंगा स्टेडियम, कहां पे? भुवनेश्वर में। यहाँ पे दोनों स्टेडियम में मैचेस हुए थे और ये किसने जीत लिया है तो अपन वो भी चीज डिस्कस कर लेते हैं, किसने किसको हराया फाइनल में। तो इस जर्मनी ने हराया किसको? जर्मनी ने हराया बेल्जियम को, ठीक है, बेल्जियम को हराया, तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। और बेल्जियम, बेल्जियम का कैपिटल क्या है? ब्रुसेल्स, ठीक है। और जर्मनी ने हराया, फर्स्ट पे रहा जर्मनी, सेकंड पे रहा बेल्जियम और थर्ड पे रहा नेदरलैंड, ठीक है। नेदरलैंड ने आपको पता होगा कि एक रिकॉर्ड भी बनाया था कि हाईएस्ट गोल स्कोर किए थे, ठीक है, हिस्ट्री में अभी तक सबसे ज्यादा हाईएस्ट स्कोर किया था गोल, वो किसने किया था? नेदरलैंड ने, ठीक है। तो ये चीज भी आप ध्यान रखोगे।
और अगर मैं आपसे बात करूं, आप पूछोगे सर भारत कौन से नंबर पे रहा, तो भारत रहा नाइन्थ नंबर पे, ठीक है। तो ये चीज भी आप ध्यान रखने वाले हो, ठीक है। और जर्मनी दो बार इससे पहले जीत चुका है वर्ल्ड कप, एक बार जीता था 2002 में और इससे पहले उसके बाद जीता था 2006 में। तो ये आप ध्यान रखने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी ज्यादा न्यूज में रहा, what will be the new capital of Andhra Pradesh. Andhra Pradesh का नया कैपिटल क्या होने वाला है? उसकी सबसे बड़ी सिटी, आंध्र प्रदेश की सबसे बड़ी सिटी जिसका नाम है विशाखापट्टनम, ठीक है। अगर मैं बात करूं, रिसेंटली सीएम जगन मोहन रेड्डी जी ने अनाउंस किया कि हम रिसेंटली अपना जो कैपिटल है उसमें हम शिफ्ट कर देंगे आंध्र, आंध्र प्रदेश का कैपिटल विशाखापट्टनम को। अब भी यहाँ का कैपिटल क्या है, तो वो है अमरावती, ठीक है, अमरावती यहाँ का कैपिटल है। और अगर मैं बात करूं, अ, आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश बना था फर्स्ट स्टेट जो कि भाषा के आधार पे बना था इन 1953, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। और इसका बाइफरकेशन कब हुआ था? इसका बाइफरकेशन हुआ था दो जून, दो जून 2014 में। क्या हुआ था? यहां से एक स्टेट निकला जिसका नाम है तेलंगाना, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। और इसमें आपको क्या याद रखना है, यहाँ का अभी क्या कैपिटल है अमरावती और सबसे बड़ी सिटी है विशाखापट्टनम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रिसेंटली मुगल गार्डन्स जो कि राष्ट्रपति भवन में है दिल्ली में, उनका नाम चेंज कर दिया है। उनका नाम क्या रखा है तो वो आपको ध्यान रखना है। उनका नाम चेंज करके अमृत उद्यान रख दिया गया है, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। और अगर मैं आपसे बात करूं कि मुगल एम्पायर जो जिनका नाम था बाबर, ठीक है, बाबर ने ये गार्डन को एज अ डिस्क्राइब किया गया था चार बाग, ठीक है, चार बाग, चार बाग से ये गार्डन को डिस्क्राइब किया गया था। और जो Aram Bagh of Agra, the Aram Bagh of Agra, आपने सुना होगा ये नाम, the Aram Bagh of Agra, ये बना था first Char Bagh of South Asia, ये है first Char Bagh of South Asia. तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। बाकी ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसका नाम चेंज कर दिया है अमृत उद्यान से, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the biennial show and aviation expo Air India 2023 will be hosted in which city. आपको बताना है कहां पे होस्ट होने वाला है एयर इंडिया 2023, ठीक है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपका एग्जाम AFCAT जिससे कि आपको पता है काफी ज्यादा करीब है, तो आपसे एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा कि ये को-, किसके द्वारा होस्ट किया जा रहा है। तो ये होस्ट किया जा रहा है बेंगलोर में। और जैसे कि आपको पता है इस बार होस्ट किया गया था army day parade, army day parade Delhi capital से उठा के कहाँ पे शिफ्ट की गई थी, वो भी की गई थी बेंगलुरु में, ठीक है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। और ये एयर एयरफोर्स स्टेशन का नाम याद रखना है, यलहंका एयरफोर्स स्टेशन जो कहाँ पे है, वो है बेंगलुरु में। आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा यलहंका एयरफोर्स स्टेशन कहाँ पे, जो रिसेंटली अभी न्यूज में है, तो वो है बेंगलुरु में, ठीक है। और ये चीज भी आपको ध्यान रखना है, which has is hosted it since 1996, ठीक है। तो ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मार्टियर्स डे शहीद दिवस is observed in India in which of the following days every year. Martyr Day और शहीद दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है 30 जनवरी को, और ये कॉमेमोरेट किया जाता है, ये कॉमेमोरेट किया जाता है महात्मा गांधी जी को ऑन हिज डेथ एनिवर्सरी को। अगर मैं आपसे बात करूं महात्मा गांधी जी जिन्हें असिसिनेट किया था 1948 में, और ये कौन सी डेट थी? ये थी 30 जनवरी। तो ये डेट भी आपको याद रखना है। और अगर मैं आपसे बात करूं एक और शहीद दिवस मनाया जाता है, ये तो आपको पता ही होगा, मार्च 23, मार्च 23 को क्या हुआ था? Three heroes of our nation were hang to death, जिनका नाम है आपको पता ही होगा भगत सिंह, शिवाराम राजगुरु एंड सुखदेव थापर जी, ठीक है। तो ये आपको नाम याद रखना है। ये मार्च 23 वाला आप शहीद दिवस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा ऑस्ट्रेलिया ओपन किसने जीता इस बार, वुमेन्स में मेंस में किसने जीता, तो आपको ये याद रखना है। मेंस का तो आपको याद होना चाहिए बिल्कुल, और वुमेन्स का भी बेसिकली आपको याद होना ही चाहिए। तो मेंस में जीता नोवाक जोकोविच ने, ठीक है। किसको हराया? स्टेफनस। ये तो हारने वाले का नाम कोई याद नहीं रखेगा, तो इसका टेंशन मत लीजिए। नोवाक जोकोविच का आपको नाम याद रखना है जिनने जीता ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023, ठीक है। और वुमेन्स ने किसने जीता? आर्यना सबलेंका। आर्यना सबलेंका ने जीता। और कौन सा ये कप था? ये था ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023। आपको ये दोनों नाम याद रखना है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके UPSC में स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपके जो ग्रैंड स्लैम वगैरह होते हैं इनसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे। अब इसके बाद देख लेते हैं अपन आज के क्विज कौन कौन। सो क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं पहले। Recently India won the first ICC under 19 women T20 world cup 2023। It was hosted in which of the following countries? आपको मैं एक हिंट देता हूं, इस कंट्री ने रिसेंटली अभी फर्स्ट एग्रीकल्चर सैटेलाइट लॉन्च की थी जिसका नाम था एग्रीसेट, और इस कंट्री के तीन कैपिटल हैं। वो कंट्री कौन सी है अब तो आप समझ गए होंगे, वो है साउथ अफ्रीका। तो इस बार होस्ट किया गया था साउथ अफ्रीका ने, और अगर आप मैं, मैं बताऊं आपको तो इस बार किसने जीता है? इस बार जीता है प्यारे भारत ने, और किसको हराया है? इस बार हराया है इंग्लैंड को, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। और अगर मैं आपसे बात करूं कि इस बार प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रही, प्लेयर ऑफ द सीरीज अगर आपसे पूछ लिया जाए तो वो है ग्रेस ग्रेस स्क्रीवेंस, ठीक है, ग्रेस स्क्रीवेंस ये है इंग्लैंड की प्लेयर। और अगर मैं आपसे बात करूँ मोस्ट रन किसने बनाए, सबसे ज्यादा रन बनाए गए श्वेती शेरावत ने, श्वेती शेरावत ने, श्वेता शेरावत नाम है इनका। और अगर आपसे पूछ लें कि कैप्टन कौन थी under 19 women T twenty world cup की, तो उनका नाम आपको पता होगा, आपने ये सुना होगा नाम, ये थी शेफाली वर्मा जी, ठीक है, शेफाली वर्मा जी, ठीक है। तो यह चीज आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और अच्छा, इसमें एक चीज और मैं बता दूँ आपको, रिसेंटली अभी आईसीसी के अवार्ड्स अनाउंस हुए हैं, वो भी आपको जानना इंपॉर्टेंट है, अपन वो भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं आईसीसी के अवार्ड्स, जिसमें वुमेन्स ऑफ द ईयर किसको मिला ये अवार्ड, तो ये मिला है नेट स्काइवर, ठीक है, नेट स्काइवर, ये कहाँ की है, ये है इंग्लैंड की। और अगर आपसे पूछा जाएगा कि मेंस ऑफ द ईयर किसको मिला है, तो मेंस ऑफ द ईयर मिला है बाबर आजम को। ये कौन सी टीम से आपको पता ही होगा, पाकिस्तान से। और अगर मैं आपसे बात करूँ एक और कि एम्पायर ऑफ द ईयर किसको मिला है अवार्ड, तो ये मिला है रिचर्ड कैलिंग को, ठीक है, रिचर्ड कैलिंग को। और अगर मैं आपसे बात करूँ एक काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है आसिफ शेख, ठीक है, इनको मिला है emerging player of the award, ICC spirit of the cricket award मिला है इनको। और ये फर्स्ट नेपाली बने, ठीक है, ये नेपाल से हैं और ये फर्स्ट नेपाली बने जिनको ये अवार्ड मिला है आईसीसी में। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है the inaugural India Stack Developer Conference was held in which city. जो first India stack developer conference हुई है वो कहाँ पे हुई रिसेंटली, तो ये हुई न्यू दिल्ली में। अगर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ये first India stack developer conference कहाँ पे हुई, तो ये हुई न्यू दिल्ली में। ये कॉन्फ्रेंस क्या फोकस करेगी, ये फोकस करेगी strategies for ensuring greater global adoption of Indian digital products. जो भी इंडियन डिजिटल प्रोडक्ट्स होते हैं उनका एक ग्लोबल एडॉप्शन हो, उसके लिए ये कॉन्फ्रेंस की गई। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है और ये फर्स्ट थी तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि कौन से टैब्ल्यू को टॉप प्राइज मिला on seventy fourth Republic Day event at Kartavya Path. अगर मैं आपसे बात करूँ जब ये अवार्ड उत्तर प्रदेश को मिला गया था तो ये क्वेश्चन आपके CDS में पूछा गया था, तो काफी ज्यादा चांसेस हैं कि आपसे इस बार ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस बार किसको मिला ये अवार्ड, तो ये अवार्ड मिला उत्तराखंड को। उत्तराखंड जिसका टाइटल क्या था, जो टैब्ल्यू का टाइटल था मनसखंड, मनसखंड, ठीक है, मनसखंड ये टाइटल पुष्कर सिंह धामी जी ने ये दिया था। अगर मैं आपसे बात करूँ कि पुराणों में, जैसे अगर आप उत्तराखंड के हैं तो आपको ये चीज पता होगी, अगर नहीं भी पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। पुराणों में गढ़वाल को केदारखंड और कुमाऊं रीजन को, ठीक है, कुमाऊं रीजन को मानसखंड के रूप में वर्णन किया गया है, ठीक है, ये भी मैंने कहीं पढ़ा था तो मुझे याद रही ये चीज, ठीक है। कुमाऊं जो रीजन है उसको मानसखंड के उसके द्वारा ये चीज दी गई है। और अगर मैं आपसे बात करूँ कि अभी एक मानसखंड मंदिर मेला मिशन भी उत्तराखंड में चल रहा है, तो उस कारण से ये नाम दिया गया था मानसखंड, इस टाइटल दिया गया था उत्तराखंड के टेब्ल्यू को। तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। और सेकंड प्राइज किसको मिला? सेकंड प्राइज दिया गया महाराष्ट्र को, ठीक है। थर्ड प्राइज किसको दिया? थर्ड प्राइज दिया यूपी को। महाराष्ट्र ने क्या दर्शाया था? महाराष्ट्र ने दर्शाया था नारी शक्ति, नारी शक्ति को दर्शाया था। और यूपी ने दर्शाया था अयोध्या दीप उत्सव, अयोध्या दीप उत्सव को दर्शाया था यूपी ने। तो ये तीनों चीजें आप ध्यान रखेंगे। बाकी आपको ये ध्यान रखना है उत्तराखंड और इसका टाइटल था मनसखंड, ठीक है। अगर हाई लेवल का क्वेश्चन पूछ लिया तो आपसे मनसखंड के बारे में पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं कि कितने कितने जजेस का पैनल था जो डिसाइड करते हैं, तो वो थे थ्री जजेस पैनल, ठीक है, थ्री जजेस पैनल। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। और इसके बाद आगे अपन क्या, इस आगे भी अपन डिस्कस करते हैं, देख। सो, जैसा कि अपन ने डिस्कस किया कि उत्तराखंड को मिला बेस्ट टेब्ल्यू पर फर्स्ट प्राइज, तो ये चीज तो आपको ध्यान रखना है। और मैं आपको क्या-क्या ध्यान रखना है कि थ्री सर्विसेज में फर्स्ट प्राइज किसको मिला, वो मिला पंजाब रेजिमेंट को, ठीक है। पंजाब रेजिमेंट को ये बेस्ट मार्चिंग कंटिंजमेंट का अवार्ड मिला गया। और कौन सा आपको ध्यान रखना है, और आपको ध्यान रखना है CAPF में जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज होती है उसमें किसको मिला, वो मिला सीआरपीएफ को, ठीक है, सीआरपीएफ को मिला। और अगर अपन मिनिस्ट्री की बात करें, among the ministries and department, तो उसमें कौन से टेब्ल्यू को अवार्ड मिला, तो ये मिला मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स को, ठीक है, जिसने क्या दर्शाया था, जिसने दर्शाया एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल, ठीक है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है, तीनों पॉइंट आपको याद होना चाहिए, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये पेज है कहाँ का, the Granth magazine, the Granth magazine January edition का। अगर आप उस लेना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दिया जाएगा, आप वहां पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रिसेंटली एक swallow tail butterfly noble Helen Papilio nobilia has been recorded for the first time in India, which of the following state. ये इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। अगर कोई सी स्पीसीज फर्स्ट टाइम अगर डिस्कवर होती है या मिलती है इंडिया में, तो वो आपसे डेफिनेटली उस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये कहाँ पे मिली, ये मिली अरुणाचल प्रदेश में। और कौन से नेशनल पार्क में मिली, तो ये मिली नामदफा नेशनल पार्क। आपसे ये पूछ लिया जाएगा नामदफा नेशनल पार्क कहाँ पे, तो ये है अरुणाचल प्रदेश में। अगर मैं आपसे बात करूं और कौन सा नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश में, तो एक है मौलिंग नेशनल पार्क, ठीक है। दो ही नेशनल पार्क है, हाँ दो ही नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश में, जहां तक मुझे पता है दो ही नेशनल पार्क है, एक मौलिंग नेशनल पार्क। और आपको यहाँ के दो टाइगर रिजर्व याद रखने हैं, जिनका नाम मैं बता देता हूं आपको जो न्यूज में रहते हैं, Kamlang tiger reserve, Kamlang tiger reserve और पक्के टाइगर रिजर्व, ठीक है, पक्के टाइगर रिजर्व, ठीक है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। और एक चीज और बताता हूं मैं, आंध्र प्रदेश का जो, आंध्र प्रदेश का जो स्टेट एनिमल है, ठीक है, स्टेट एनिमल क्या है, स्टेट एनिमल पहले था आ, मिथुन, ठीक है, मिथुन था, फिर उसको चेंज कर दिया गया, लास्ट ईयर ही चेंज कर दिया गया, इसलिए न्यूज में आया था। अब मिथुन पता है कहाँ का है? मिथुन है नागालैंड का, ठीक है, स्टेट एनिमल। और अब भी क्या है अरुणाचल प्रदेश का, तो अरुणाचल प्रदेश का है गीबन, ठीक है। तो ये चीज मेरे नॉलेज में थी, इसलिए मैंने आपसे डिस्कस कर ली। बाकी बाकी आपको ये ध्यान रखना है, हेलेन बटरफ्लाई कहाँ पे मिली, तो ये मिली अरुणाचल प्रदेश में। आपने देखे होंगे कि कोई अगर मेंढक मिलता है कुछ नया प्रजाति का, तो वो आपसे CDS में, UPSC में हर बार पूछा जाता है। तो ये चीज वर्ड इस बार फर्स्ट टाइम मिली है, तो आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए आपको ध्यान रखना है अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Petr Pavel has become the new president of which of the following countries. तो आपको बताना है Petr Pavel recently new president बने, तो कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट बने, तो ये बने शियाज रिपब्लिक के, ठीक है। सियाज रिपब्लिक अगर मैं आपसे बात करूं, ये जो पेटर पेवल थे ये पहले फॉर्मल चेयरमैन थे कहाँ के, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको आप नाटो के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। नाटो के नाम से आपको वो तो याद नहीं आ रहा, नाटो नाटो, ठीक है, वो अलग है, उससे रिलेट मत करना, काफी ज्यादा डिफरेंट है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं कि फॉर्मर चेयरमैन थे ये ना, नाटो के, जिसका फुल फॉर्म है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। अब आप मुझे बताएंगे कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है। और अगर मैं आपसे बात करूं सियाज रिपब्लिक कहाँ काई के लिए न्यूज में था, इसने रिप्लेस करा था रशिया को, ठीक है। सियाज ने रिप्लेस करा था रशिया को इन यूएनएचआरसी में, ठीक है, यूएनएचआरसी में, United Nation Human Right Commission में सियाज ने आ, किसको रिप्लेस कर दिया था, रशिया को। तो ये काफी ज्यादा न्यूज में था और सियाज अब न्यूज में आ गया तो आपको इसका कैपिटल जरूर पता होना चाहिए। तो इसका कैपिटल क्या है, प्रेग, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who amongst the following has become the first actress of Asian descent to get nominated for the best actress in the 95th Academy Awards Oscar. जैसा कि आपको पता है ऑस्कर के रिसेंटली अब भी नॉमिनेशंस चल रहे हैं और फेब या मार्च में शायद इसके अवार्ड की फाइनल लिस्ट आ जाएगी, तो अपन उससे भी अपडेट रहेंगे प्रॉपर तरीके से। बट आपको ये बताना है कि फर्स्ट फीमेल कौन बनी जो कि फर्स्ट एशियन रही जो नॉमिनेट हुई, तो इनका नाम क्या है, एम यू। एम यू से आप ध्यान रखेंगे माइकल यो, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं ये कौन सी मूवी के लिए हुई है, तो ये हुई है the the everything everywhere all at once. तो ये चीज भी आपको मूवी ध्यान रखना है, ठीक है। और इंडिया की तरफ से कौन-कौन सी दो मूवीज हुई हैं, एक तो सॉन्ग हुआ है, ठीक है, एक तो सॉन्ग हुआ है और एक मूवी कौन सी हुई है, एक डॉक्यूमेंट्री, उसका नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताओगे, मैं आपको बहुत बार बता चुका हूं, ठीक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताओगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।